Hello everyone, welcome to BrainShocks. तो यार GATE 2022 की ऑफिशियल आंसर की आ चुकी है, तो उसके साथ Rank Predictor भी अपडेट हो जाएगा ऑफिशियल आंसर के साथ, ठीक है। और कुछ बच्चों का डाउट था कि जो ये रैंक दिखा रहा है और एक्सपेक्टेड दिखा रहा है, ठीक है, तो ये मेरा है लास्ट ईयर का GATE 2021 का, ये रिजल्ट से जस्ट एक दो दिन पहले का, ठीक है। तो देखो जो एस्टिमेट दिखा रहा है आपका ये तो नहीं आने वाला, ठीक है, इसके आपका रहेगा इसके आसपास ही, ठीक है। अब डिपेंड करता है कितना वेरी करता है, वो डिपेंड करता है आपकी, आप किस रेंज में हो। जैसे ये वाले हैं स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जैसे लास्ट ईयर थे ये, तो जैसे एक एक स्टूडेंट है इस रेंज में तो इनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये मान के कह सकते हैं कि जो टॉप वाले 60 से ऊपर वाले हैं जहाँ 50 से ऊपर वाले जिनके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, तो वो ऑलमोस्ट का मैक्सिमम स्टूडेंट वो लाइक चेक कर लेते हैं, ठीक है। जो यहाँ पे ये वाली रेंज ऐसे यहाँ पे 100 से ज़्यादा रेंज लोग हैं, यहाँ पे जैसे 1000 है, यहाँ पे बहुत वेरिएशन आएगा। और प्लस वेरिएशन डिपेंड करता है, एक तो लोगों ने चेक नहीं किया होगा Rank Predictor में, दूसरा वेरिएशन आएगा MTA की वजह से, Marks To All. तो जैसे मान लीजिए किसी क्वेश्चन में आपने ए टिक किया है और उसका आईआईटी ने आंसर की भी ए दी है, तो उसमें क्या होगा, अगर वो क्वेश्चन Marks To All में चला गया तो उसमें आपका लॉस हो जाएगा, क्योंकि उसमें क्या होगा, जो आपके पीछे वाले होंगे जिन्होंने बी, सी या डी आंसर लगाया होगा, ठीक है, हो सकता है वो लोग आपके पीछे हों एक एक नंबर, वो लोगों को फ़ायदा हो जाएगा प्लस वन मार्क। और अगर आप बी सी डी में हो कि आप आईआईटी ने आंसर ए दिया है, आपने बी सी डी लगाया तो आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो वो चीज़ों भी डिपेंड करेंगी। और ऑफिशियल आंसर की आई है, इसके बाद ऑब्जेक्शन रेज करेंगे स्टूडेंट्स, और जो फाइनल आंसर की है वो I think result के टाइम ही आती है, उससे पहले कुछ नहीं पता चलता हमें, ठीक है। तो अगर आपको कुछ लगता है कि जो Marks To All वाला क्वेश्चन है अगर आपका सही है वो, फिर आपको लॉस हो सकता है, अगर गलत है तो फिर फ़ायदा हो सकता है, ठीक है। तो इसके अलावा कुछ डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो, ठीक है, मैं सबका रिप्लाई करूँगा। और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.